अनेकेश्वरवाद। अनेकेश्वरवाद धर्म व्यवस्था जनसाधारण में तो काफ़ी लोकप्रिय है तथा उन्हें वास्तविक धर्म, वास्तविकता, वास्तविक एवं धार्मिक संतोष भी प्रदान करती है। सभी जीवों की आत्मा का स्वरूप है या जो ईश्वर को कई रूपों में मानते हैं, उन्हें अनेकेश्वरवाद कहते हैं। ईश्वरवाद की प्रमुख विशेषताएँ या लक्षण निम्नलिखित हैं। ईश्वर अनंत, अमूर्त तथा पूर्ण है। ईश्वर का आदि एवं अंत ईश्वर है। विश्व का आदि एवं अंत ईश्वर है। विश्व ने विश्व, ईश्वर ने विश्व की रचना सुनिश्चित समय पे की है। विश्व का संचालन ईश्वरीय सत्ता द्वारा होता है। विश्व की प्रक्रिया में ईश्वर हस्तक्षेप भी करता है। विश्व की प्रक्रिया में ईश्वर हस्तक्षेप भी करता है, क्योंकि कहते हैं ना कि ये दुनिया किसकी बनी है, ईश्वर की बनी हुई है। ईश्वर विश्व सर्वत्र व्याप है। ईश्वर के अतिरिक्त अन्य कोई भी सत्य नहीं है। ईश्वर विश्व की रचना करता है तथा उसका पालन पोषण करता है। ईश्वर समय तथा स्थान से परे है। तत्वमीमांसा संबंधी समस्याएँ। सामान्यतः मन और शरीर के अस्तित्व में अधिकांश व्यक्तियों का विश्वास है कि उसी के अनुसार व्यक्ति भौतिक, शारीरिक एवं प्रकृति को समझने का प्रयास करते हैं। मन का स्वरूप अमूर्त होता है। दार्शनिक शरीर एवं मन के पारस्परिक संबंधों को समझने का प्रयास भी करते हैं। प्रयोजनवादी किसी भी अंतिम सत्य को नहीं मानते। उनका विचार है कि सत्य बनाया जाता है। विभिन्न दार्शनिकों के संप्रदाय विभिन्न सत्यों का संपादन करते हैं तथा एक दूसरे के सत्य को निरस्त करते हैं। दर्शन के मूल तत्व मन तथा शरीर माने जाते हैं, जिनकी तत्व मीमांसा की समस्याएँ इस प्रकार है। मन एवं शरीर कैसे एक दूसरे से संबंधित है? मन एवं शरीर परस्पर कैसे निर्भर करते हैं? दर्शन के विभिन्न संप्रदायों ने इन प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास किया है। वे संप्रदाय इस प्रकार है: क्रिया प्रतिक्रियावाद, सामंतरवाद, उत्पोतवाद, द्विपहलू सिद्धांत, तादात्म्य सिद्धांत। तत्वमीमांसा एवं शिक्षा।
मनुष्य की उत्पत्ति के विषय में सबसे अधिक ध्यान तत्व मीमांसा के अंतर्गत दिया जाता है, क्योंकि मानव ब्रह्मांड का एक भाग है तथा शिक्षा भी मानव का विकास करती है। इसलिए ब्रह्मांड के तत्वों का शिक्षा से सीधा संबंध है। नैतिक एवं धार्मिक शिक्षा तत्व मीमांसा के ईश्वर पर निर्भर है। ईश्वर के अस्तित्व पर निर्भर है। सद वस्तु चाहे हम उसे ईश्वर कहें या अन्य किसी तत्व का नाम दें, तत्व मीमांसा में उसकी व्याख्या का शिक्षा के उद्देश्य एवं आदर्शों पर संपूर्ण प्रभाव पड़ता है। यथार्थवाद के अनुसार तत्व मीमांसा विज्ञान के तकनीकी शिक्षा को विशेष महत्व दिया जाता है। प्रकृतिवाद की तत्व मीमांसा ने शिक्षा में आगमन विधि तथा वैज्ञानिक विधियों को दिया है। प्रकृतिवाद को तत्व मीमांसा का दर्शन माना जाता है। इसमें पदार्थ या प्रकृति का प्रति, प्रकृति को तत्व माना जाता है तथा उसी तत्व का विश्लेषण प्रकृतिवादियों ने किया। इसमें मन एवं शरीर को भी द्रव्य के रूप में प्रयोग किया गया है। शिक्षा में तत्व मीमांसा का उल्लेख शिक्षा के निम्नलिखित घटकों के रूप में भी किया गया है। शिक्षा के लक्ष्य एवं उद्देश्य, शिक्षा की प्रक्रिया, पाठ्यक्रम विकास, शिक्षण की विधियों एवं प्रविधियाँ, शिक्षक की भूमिका एवं छात्रों से संबंध। शिक्षा के उद्देश्य, व्यक्ति का पूर्ण एवं सुसंगत विकास। शिक्षा का उद्देश्य है व्यक्ति का पूर्ण एवं सुसंगत विकास। पेस्टालॉजी का कथन है कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो छात्रों की आंतरिक क्षमताओं एवं योग्यताओं का विकास कर सके, ताकि वह अपना तथा समाज का विकास कर सके। शिक्षा का ऐसा स्वरूप विकसित किया जाए जिससे शारीरिक, मानसिक एवं आध्यात्मिक विकास हो। ऐसे ही विकास को व्यक्ति का विकास माना जाता है। पेस्टालॉजी का संपूर्ण विकास संपूर्ण विकास के उद्देश्य का अर्थ है कि व्यक्ति का विकास ही ऐसा हो यंत्र है जो समाज का विकास कर सकता है। यदि व्यक्ति का विकास होगा तो वह समाज को विकसित कर लेगा। अगर व्यक्ति में बुद्धि नहीं होगी तो वो समाज के साथ कैसा व्यवहार करेगा, सोचिए। यदि व्यक्ति का संपूर्ण विकास होता है तो निश्चित ही हमारे समाज का भी विकास होगा। चरित्र का विकास, अधिकांशतः सभी दार्शनिक शिक्षा के चरित्र विकास के उद्देश्य से सहमत हैं। इसमें कोई इसमें किसी का कोई विरोध नहीं है तथा चरित्र विकास का संबंध नैतिकता से मानते हैं। पूर्ण जीवन की तैयारी का उद्देश्य, हर्बर्ट स्पेंसर को एक प्रमुख प्रकृतिवादी माना जाता है। इन्होंने शिक्षा का मुख्य उद्देश्य व्यक्ति को पूर्ण रूप से जीवन के लिए तैयार करना बताया है। इन्होंने विभिन्न विषयों से संबंधित ऐसी क्रियाओं की एक सूची तैयार की जो पूर्ण जीवन की तैयारी से संबंधित है। शिक्षा के व्यावसायिक उद्देश्य। यदि शिक्षा के दार्शनिक उद्देश्यों को देखा जाए तो सुसंगत विकास उद्देश्य तथा पूर्ण जीवन की तैयारी के उद्देश्य के अंतर्गत व्यवसायिक उद्देश्य स्वतः ही सम्मिलित हो जाता है। प्रकृति के अनुसार स्वस्थ रहना प्रथम नियम है तथा जीव विज्ञान की दृष्टि से भी शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति करना ही जीवन की आवश्यकता है। सर्वप्रथम ऐसा ज्ञान दिया जाए कि जिससे वे स्वस्थ रह सके। शिक्षा के उद्देश्यों में मुख्य रूप से उद्देश्यों को सम्मिलित किया जाए जिससे वह अपने जीविका उपार्जन की क्षमताओं को विकसित कर सके। व्यक्तिगत विकास का उद्देश्य, शिक्षा का यह प्राथमिक उद्देश्य है कि बालक के व्यक्तिगत गुणों का विकास किया जाए। इसी संदर्भ में शिक्षा की परिभाषा देते हुए विभिन्न विद्वानों ने कहा है कि शिक्षण प्रक्रिया द्वारा बालक में निहित गुणों का संपूर्ण विकास किया जाए। प्रकृतिवाद भी इस दृष्टिकोण से सहमत है कि बालक की जो प्रकृति है उसको पूर्ण रूप से विकसित होने का अवसर दिया जाए। शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य, सामाजिक उद्देश्य के दो अर्थ होते हैं। पहला राज्य का विकास, दूसरा अर्थ होता है व्यक्तिगत विकास या व्यक्तिगत क्षमताओं का विकास। राज्य के विकास से तात्पर्य है कि प्रत्येक व्यक्ति राष्ट्रीय कल्याण की बात सोच सके तथा अपना एवं समाज का कल्याण भी कर सके। दूसरे सामाजिक उद्देश्य का तात्पर्य है कि शिक्षा द्वारा बालक में ऐसे गुणों का विकास किया जाए जिससे वे सामाजिक समस्याओं का समाधान कर सके तथा समाज में अपना कोई स्थान बनाकर अच्छा समायोजन कर सके। शिक्षा की प्रक्रिया, हर्बर्ट स्पेंसर के विचार से शिक्षा एक प्रकृ-, प्राकृतिक प्रक्रिया है। यह प्रक्रिया जन्म से आरंभ हो जाती है तथा मृत्यु पर्यंत तक चलती रहती है। इसलिए शिक्षा संस्था एक, अ, संस्था एक प्रकृति की आवश्यकता है। आदर्शवाद शिक्षा को दिशा देने वाला दर्शन माना जाता है। अ, इसे शिक्षा का सिद्धांत भी कहते हैं। शिक्षा संस्थाओं के अतिरिक्त, अ, शिक्षा संस्थाओं के अस्तित्व को तार्किक चिंतन का आधार माना जाता है, जिसका विरोध प्रकृतिवाद ने किया है। इनका मानना है कि शिक्षा संस्थाओं की आवश्यकता आध्यात्मिक तथा सामाजिक दृष्टि से नहीं बल्कि प्राकृतिक आवश्यकता अधिक है, जिससे सुसंगत विकास किया जा सके तथा बालकों की मौलिक प्रकृति का भी विकास किया जा सके।
प्रकृतिवादियों ने शिक्षा की प्रक्रिया के लिए कुछ महत्वपूर्ण अधिनियमों का उल्लेख किया है जो निम्नलिखित है। शिक्षा शरीर तथा मन दोनों के लिए है। शिक्षा का महत्वपूर्ण कार्य ज्ञान देना है। शैक्षिक प्रक्रिया आनंददायक होनी चाहिए। शिक्षा में बालकों के लिए ऐसी परिस्थिति उत्पन्न की जाए जिससे वह स्वयं सक्रिय होकर उसमें संलग्न रह सके। शिक्षा की प्रक्रिया में बालकों के विकास क्रम का, को ध्यान में रखना चाहिए। शिक्षा में आगमन विधि का प्रयोग करना चाहिए। शिक्षा में शारीरिक वृद्धि तथा मानसिक विकास के लिए प्रकृति का क्रम अनुसरण करना चाहिए। शिक्षा की पाठ्यचर्या। आदर्शवादी पाठ्यचर्या में शारीरिक तथा मानसिक विकास के साथ साथ आध्यात्मिक विकास से संबंधित विषयों को सम्मिलित करने का सुविचार दिया जाता है, जबकि प्रकृतिवादियों के अनुसार पाठ्यचर्या का स्वरूप बालक के विकास के अनुरूप होना चाहिए। इनके अनुसार भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान तथा वनस्पति विज्ञान एवं गणित आदि विषयों को सम्मिलित किया जाए, जिससे बालकों का संपूर्ण विकास हो तथा प्रकृतिवादी पाठ्यचर्या को बाल केंद्रित मानते हैं। प्रयोजनवादियों के अनुसार पाठ्यचर्या में सामाजिक समस्याओं को प्राथमिकता दी जाए तथा पाठ्यचर्या अनुभव केंद्रित तथा समाज समस्या केंद्रित होनी चाहिए। इसमें समन्वित पाठ्यचर्या को विशेष महत्व दिया गया है, जबकि इस दर्शन की कोई तत्व मीमांसा नहीं है। शिक्षण विधियाँ। प्रकृतिवादी तत्व मीमांसा को एक दर्शन मानते हैं, इसलिए उन्होंने निगमन की अपेक्षा आगमन विधि को प्राथमिकता दी है। रूसों के अनुसार बच्चों को स्वयं अनुभव करके सीखना चाहिए। उनका कहना है कि अपने विद्यार्थियों को मौलिक पाठ मत पढ़ाओ, उसे तो अनुभव द्वारा सीखने देना चाहिए। जब भी अवसर मिले उसे सीखने दो और शब्दों द्वारा सीखने की बात तभी सोचो जब आ, करके सिखाना असंभव हो। तत्वमीमांसा में प्रकृतिवादी तथा प्रयोजनवादी दार्शनिक ने निरीक्षण, प्रयोगात्मक प्रदर्शन, खेल, कहानी, क्षेत्रीय अन्वेषण तथा संश्लेषण आदि विधियों, शिक्षण विधियों को प्रमुखता दी है। हर्बर्ट स्पेंसर ने अध्यापन के लिए जिन सूत्रों का विकास किया वह शिक्षण सूत्र इस प्रकार है: सरल से कठिन की ओर, ज्ञान से अज्ञान की ओर, निश्चित से अनिश्चित की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, बालक के विकास की अवस्थाओं का अनुसरण, निरीक्षण निरीक्षण एवं बौद्धिक ज्ञान की ओर एवं रुचि का शिक्षण विधि का विधि के अनुस विधि रुचि का शिक्षण विधि का अनुसार या अनुसरण। शिक्षक एवं शिक्षार्थी।
शिक्षा में शिक्षार्थी का सर्व, शिक्षक में, शिक्षा में शिक्षार्थी का सब प्रमुख स्थान होता है, जबकि शिक्षक का स्थान गौण होता है। शिक्षार्थी मतलब जो शिक्षा लेता है, ठीक है? तो उसका तो स्थान प्रमुख ही होगा, अगर वो नहीं रहेगा तो शिक्षक किसको पढ़ाएगा? प्रकृतिवाद के अनुसार शिक्षक का कार्य पढ़ाना, सिखाना, सूचनाएँ देना, आदर्शों की व्याख्या करना नहीं, उसका तो कार्य केवल बालकों को स्वतः विकास में सहायक हो, ऐसी शिक्षा देना चाहिए। वह बालक के विकास में हस्तक्षेप करे, यह उचित नहीं। फिर भी शिक्षा को माली की भांति हमेशा अपने बालक रूपी पौधे की चिंता रहती है रहती है, बिल्कुल रहती है। रॉस महोदय ने शिक्षा व्यवस्था में शिक्षक के स्थान को स्पष्ट करते हुए लिखा है कि शिक्षक का स्थान यदि कोई है तो वह द्रव तो वह द्रव्य के पीछे पीछे है। वह सूचना, विचार, आदर्श या संकल्प शक्ति देने वाला या चरित्र निर्माण करने वाला न होकर बालक के विकास का निरीक्षण है, जिसको बालक स्वयं अपने लिए करता है। वह किसी भी शिक्षक से अधिक यह जानता है कि उसे क्या करना चाहिए और कब और कैसे करना चाहिए। उसकी शिक्षा उसकी रुचि एवं प्रेरणाओं का मुक्त विकास है। एक शिक्षक के द्वारा उस पर किया गया कृत्रिम प्रयास नहीं है। इस प्रकार शिक्षक का कार्य बालक बालक को ऐसे अवसर प्रदान करना है तथा अनुकूलन परिस्थितियाँ उत्पन्न करना है जिससे वह स्वतंत्र रूप से अपनी मौलिक क्षमताओं का उपयोग कर सके। शिक्षक का दूसरा कार्य है कि बालक को मनोविकारों तथा बुराइयों से दूर रखे और छात्रों की मौलिकताओं को विकसित करने का करने का अवसर उनको देना चाहिए। शिक्षक को बालकों को नवीन खोज करने में सहायता देनी चाहिए तथा उन्हें कार्य करने की नवीन प्रविधियाँ सिखानी चाहिए, जिससे आगे चलकर वे अपने पैरों पर खड़े होकर आगे बढ़ सके। अब हम पढ़ेंगे ज्ञान मीमांसा। ज्ञान मीमांसा। ज्ञान से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रश्न हमारे मस्तिष्क में उठते हैं। ज्ञान के स्वरूप से संबंधित प्रश्नों का अध्ययन ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत किया जाता है। ज्ञान शास्त्र को दर्शन शास्त्र की एक प्रमुख शाखा के रूप में मान्यता प्राप्त है। ज्ञान का क्षेत्र एवं महत्व अत्यंत व्यापक है। ज्ञान की महत्ता एवं गहराई के कारण ही फिक्टे ने ज्ञान शास्त्र को ज्ञान के विज्ञान की मान्यता दी है। इसके अंतर्गत विभिन्न समस्याओं जैसे ज्ञान प्राप्त करने के साधन, सत्य एवं असत्य का स्वरूप, प्रमाण एवं अप्रमाण का स्वरूप, भ्रम तथा भ्रम निवारण, है। अर्थात ज्ञान मीमांसा ज्ञान की सीमाओं का अध्ययन है। इसके अंतर्गत सत्य को जानना, ज्ञान की प्राप्त, ज्ञान की प्रकृति, सीमाएँ एवं उसके प्रादुर्भाव का अध्ययन किया जाता है। अतः हम कह सकते हैं कि ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत ज्ञान के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन किया जाता है। ज्ञान क्या है? पाश्चात्य एवं भारतीय विचारधारा के अनुसार ज्ञान की विभिन्न अवधारणाएँ प्राप्त होती है। भारतीय विचारधारा के अनुसार ज्ञान का अर्थ शब्द अर्थ शब्दकोश के अनुसार ज्ञान, ज्ञा प्लस लूट, जानना, बोध, जानकारी, सम्यक बोध, पदार्थों को ग्रहण करने वाला, मन की आवृत्ति आत्म तत्व का अवगम आत्म साक्षात्कार बुद्धि वृष्टि आदि है। ज्ञान को प्रमा की संज्ञा दी गई है, अर्थात और तथा कहा गया है कि प्रमा अज्ञात तथा सत्य पदार्थ का ज्ञान है। प्रमा का अर्थ है शुद्ध बोध, यथार्थ ज्ञान, जो जैसा है उसको वैसे ही रूप में जानना। ज्ञान यथार्थ है तो प्रमा और यदि यथा, यह यथार्थ है तो अप्रेमा। ज्ञान को अंग्रेज़ी में नॉलेज कहते हैं। इसका अर्थ तथ्य या सत्य अथवा किसी अस्तित्ववान वस्तु का निश्चित प्रत्यक्षीकरण, पहचान, सीखना, पांडित्य, कुशलता प्राप्त करना, वास्तविक अनुभव प्राप्त करना है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में ज्ञान को प्रकाशवान माना गया है। तर्क कौमुदी के अनुसार अर्थ प्रकाश को बुद्धि अर्थात जो विषय हमारे अब तक के ज्ञान में नहीं है, ज्ञान के द्वारा उन पर प्रकाश डाला जाता है, जिसके कारण उसे प्रकाशक कहा जाता है। ज्ञान में विषय समाहित होना आवश्यक है, क्योंकि विषय के न होने पर ज्ञान की उत्पत्ति कैसे होगी? जिस प्रकार सूर्य संसार को प्रकाशित करता है, उसी प्रकार ज्ञान किसी भी विषय को प्रकाशित करता है। ज्ञान मीमांसा का अर्थ। ज्ञान मीमांसा के लिए अंग्रेज़ी के एप्टिलोमोजी शब्द का प्रयोग होता है। यह शब्द ग्रीक भाषा के एप्टीमी एंड लॉज से बना है। एप्टिमी का अर्थ है नॉलेज और लोगोस का अर्थ है विज्ञान। अतः एप्टी, एप्टिमोलॉजी का शाब्दिक अर्थ है ज्ञान सिद्धांत, जिसे दार्शनिक दृष्टि से ज्ञान मीमांसा कहा जाता है। ज्ञान मीमांसा में प्रमुख तीन प्रश्न होते हैं। ज्ञान का स्रोत क्या है, वास्तविक ज्ञान क्या है, इन प्रश्नों को ज्ञान की उत्पत्ति कहा जा सकता है। द्वितीय प्रश्न के स्वरूप को लेकर क्या मन के बाहर कोई अन्य वास्तविक संसार है, और यह प्रश्न का आभास बनाम सत्य का है। तीसरा प्रश्न ज्ञान की वैधता या प्रामाणिकता का है। ज्ञान का क्षेत्र अत्यंत विस्तृत है। ज्ञान मीमांसा में आगमन एवं निगमन, संश्लेषण तथा विश्लेषण जैसी दार्शनिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। अतः सूक्ष्म रूप से कहा जा सकता है कि ज्ञान मीमांसा में यथा ज्ञान की उत्पत्ति, ज्ञान का स्वरूप एवं ज्ञान की सत्यता की कसौटी से संबंधित समस्याएँ सम्मिलित की जाती है। इन समग्र प्रश्नों के उत्तर जिस शाखा के अंतर्गत मिलता है, ज्ञान मीमांसा कहलाती है। जर्मन दार्शनिक कांट के अनुसार ज्ञान मीमांसा ज्ञान का विज्ञान एवं समालोचन है। अब हम पढ़ेंगे ज्ञान मीमांसा के सिद्धांत। ज्ञान मीमांसा के प्रचलित प्रमुख सिद्धांत है अनुभववाद, संशयवाद, बुद्धिवाद, प्रत्ययवाद, यथार्थवाद, व्यवहारवाद। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अनुभववाद। ज्ञान मीमांसा में समस्त ज्ञान का स्रोत अनुभववाद को माना जाता है। अनुभववाद के अनुसार मनुष्य को उसकी समस्त इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त संवेदनाओं के द्वारा ज्ञान प्राप्त करता है। ब्रिटिश दार्शनिक जॉन लॉक के को अनुभववाद का जनक माना जाता है। इनके अनुसार जन्म के समय बालक का मन कोरी पट्टी के समान होता है। जैसे जैसे वह बाह्य जगत के संपर्क में आता है, संवेदनाओं के रूप में वस्तुओं के चिन्ह मस्तिष्क पर इस खाली पट्टी पर अंकित हो जाते हैं, अर्थात ज्ञान सामग्री बाह्य तत्वों से आती है। संशयवाद। ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत संशयवाद को भी सम्मिलित किया जाता है। संशयवाद के संबंध में ह्यूम का मत है कि हम अपने तत्काल ज्ञान के बाहर किसी वस्तु के अस्तित्व के विषय में निश्चित रूप से नहीं कह सकते, क्योंकि उसे सिद्ध करने हेतु हमारे पास कोई साक्ष्य नहीं है। टी एच हेक्सले के अनुसार किसी भी व्यक्ति के लिए कहना अनुचित है कि वह किसी भी तर्क वाक्य के वस्तुगत सत्य के बारे में निश्चित है। संशयवादी पूर्ण स्वीकार एवं पूर्ण नकार के माध्यम से स्थित है। बुद्धिवाद ज्ञान की एक बहत धारा के रूप बुद्धिवाद एवं विशेष महत्व है। बुद्धिवाद के अनुसार संपूर्ण ज्ञान बुद्धि पर आधारित है। ऐतिहासिक रूप से पश्चिमी दर्शन में बुद्धिवाद का आरंभ डेकार्ट से माना जाता है, जिसमें सत्य का अन्वेषण आवश्यक है। प्रत्ययवाद प्रत्ययवाद के चरम, प्रत्ययवाद ने चरम सत्ता मनस मनस मतलब मस्तिष्क की मानी है। इस तथ्य के अनुसार संसार की प्रत्येक वस्तु मनस पर आधारित है। प्रत्येक सांसारिक वस्तु भौतिक एवं क्षणिक है। ज्ञानेंद्रियों द्वारा प्राप्त ज्ञान सत्य नहीं है। ब्रह्मांड की समस्त तत्व एवं घटनाएँ अपने अस्तित्व के लिए मनस पर आश्रित है। मनस मनस मतलब मस्तिष्क पर। यथार्थवाद इस विचारधारा, यह विचारधारा भौतिक सत्ता का समर्थन करती है। यथार्थवाद ने मन या मस्तिष्क के चिंतन को न मानते हुए सृष्टि का आधार तत्व तथा पदार्थ माना है। इस संबंध में विचार, प्रसिद्ध विचारक बटलर का कथन है कि यथार्थवाद संसार के सामान्यतः उसी रूप में स्वीकार करता है जिस रूप में वह हमें दिखाई देता है। व्यवहारवाद व्यवहारवाद ने आधुनिक दर्शन को विशेष महत्व प्रदान किया। व्यवहारवादी विचारधारा का मूल तत्व यह है कि पूर्ण सत्य स्वीकार करने योग्य नहीं है, सभी सत्ता परिवर्तनशील है और जो आज भी सत्य है। इस प्रकार ज्ञान मीमांसा के उपरोक्त सभी सिद्धांत उसके प्रमुख आधार हैं। ज्ञान मीमांसा का क्षेत्र एवं स्वरूप। ज्ञान मीमांसा दर्शन शास्त्र की एक प्रमुख शाखा है।
जिसके द्वारा ज्ञान की उत्पत्ति, विकास एवं स्वरूप तथा उसकी रचना विधि पर विचार किया जाता है। ज्ञान विश्वास पर आधारित होता है। किसी भी सत्य तक पहुँचने के लिए प्रमाणों द्वारा उस विश्वास की मीमांसा ही ज्ञान मीमांसा है। ज्ञान मीमांसा में अनुभव, बुद्धि, ज्ञान, विश्वास, सत्य, प्रमाण आदि का विवेचन किया जाता है। इसमें सामान्य रूप से समीक्षात्मक दृष्टि से ज्ञान की समीक्षा की जाती है। ज्ञान मीमांसा के प्रमुख क्षेत्र निम्नलिखित हैं। ज्ञान मीमांसा एवं भाषा। ज्ञान मीमांसा भाषागत ज्ञान के विषयों की मीमांसा होती है। ज्ञान मीमांसा के प्रत्यय को भाषा में अभिव्यक्त करते हैं। अतः ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत मनुष्य अपने विचार एवं ज्ञान में प्रकट करने की शक्ति रखता है। अतः हम कह सकते हैं कि विचारों एवं ज्ञान के प्रत्ययों को भाषागत विश्लेषण भी ज्ञान मीमांसा के में अति आवश्यक होता है। ज्ञान के स्रोत। ज्ञान के चार प्रमुख भौतिक स्रोत हैं। इंद्रिय अनुभव, साक्ष्य, तर्क, अंतःप्रज्ञा। इंद्रिय अनुभव। मानव शरीर में ज्ञानेंद्रियों की अति महत्ता है क्योंकि सम, क्योंकि मनुष्य ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से ही संसार की वस्तुओं के संपर्क में आता है। हमारे संपर्क में आने वाली वस्तुओं से संवेदना उत्पन्न होती है और यह संवेदनाएँ ज्ञानेंद्रियों को उत्तेजना मिलने के कारण ही होती है। इस संवेदना के माध्यम से वस्तु का प्रत्यक्षीकरण हो जाता है, जिससे हमें उस वस्तु की जानकारी प्राप्त होती है। प्रत्यक्षीकरण चेतन में अवधारणाएँ, जिसमें हमें उस वस्तु की जानकारी प्राप्त होती है। प्रत्यक्षीकरण चेतन मन में अवधारणाएँ उत्पन्न करते हैं। अनुभववादी इंद्रिय अनुभव द्वारा ज्ञान प्राप्त करने तार्किक प्रत्यक्षवादी, यथार्थवादी एवं विज्ञानवादी प्रमुख स्रोत माने जाते हैं। इंद्रिय अनुभव जस्ट लाइक हम लोग छू के, देख के हर चीज़ को पहचानते हैं ना, और उसी के बाद हम अपना एक्सपीरियंस करते हैं, अनुभव करते हैं, इसलिए इंद्रिय अनुभव। साक्ष्य से क्या इसमें? जब किसी वस्तु या घटना का विश्लेषण से अनुभव या ज्ञान को हम मान्यता देते हैं तो ये साक्ष्य कहलाता है। साक्ष्य को प्राय दूसरों के निरीक्षण के द्वारा प्राप्त करते हैं। स्वयं इनका निरीक्षण करना संभव नहीं है, क्योंकि ये दूसरे व्यक्ति के अनुभव पर आधारित होते हैं। तर्क व्यक्ति द्वारा प्राप्त ज्ञान तर्क पर आधारित होता है। तर्क एक मानसिक प्रक्रिया है। अनुभव के द्वारा हमें जो संवेदनाएँ प्राप्त होती है, उनको तर्क द्वारा संगठित करके ही ज्ञान का निर्माण किया जाता है। तर्क की क्रिया, तर्क की क्रिया अनुभव पर आधारित होती है तथा उसे ज्ञान में परिवर्तित किया जाता है। ज्ञान की प्रक्रिया। ज्ञान एक मानसिक प्रक्रिया है, जैसे ज्ञान के लिए ज्ञाता की आवश्यकता है, उसी प्रकार क्रिया के लिए कर्ता की आवश्यकता है। ज्ञान को ही व्यवहार का साधन माना गया है। ज्ञान में तीन प्रमुख तत्व बताए हैं, ज्ञान, ज्ञेय और ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान। ज्ञाता कौन? देने वा, देने वाला, ज्ञेय लेने वाला और ज्ञान तो है ही।
इनकी क्रियाओं का वर्णन इस प्रकार है। ज्ञाता ज्ञाता को प्रमाता भी कहा जाता है। प्रमा यथार्थ ज्ञान माना गया है। अतः प्रमाता के बिना प्रमा का होना संभव नहीं है। अर्थात बिना ज्ञाता के ज्ञान संभव नहीं होता। जिस प्रकार एक गुणवान में गुण होते हैं, उसी प्रकार ज्ञान जो आत्मा का गुण या धर्म है, वह व्यक्ति में होता है। अतः व्यक्ति ज्ञाता है और यही ज्ञाता प्रमाता होता है। यह ज्ञ से तात्पर्य उस वस्तु विषय से है जो जानने योग्य है। ज्ञान विषय सहित होता है। तथा विषय के अभाव में ज्ञान संभव नहीं है। अतः ज्ञान के माध्यम से हम जिस विषय को ग्रहण करते हैं वही ज्ञ है। अर्थात ज्ञान प्रमा के विषय में प्रमेय ज्ञ है और अतः ज्ञाता प्रमाता ज्ञ प्रमेय और ज्ञान प्रमा करता है। ज्ञान ज्ञाता ज्ञाता ज्ञ के संबंध में जो भी ज्ञान प्राप्त करता है वही ज्ञान है। ज्ञान प्राप्ति के विषय में कहा जा सकता है कि ज्ञान प्रमाण के बिना संभव नहीं है। अतः प्रमाण ही वह साधन है जिससे ज्ञाता ज्ञ का ज्ञान प्राप्त करता है। ज्ञाता अपनी समस्त इंद्रियों के द्वारा ज्ञान की अनुभूति अनुभूति प्राप्त करता है। जैसे जैसे कान कान से शब्द का ज्ञान, आँखों से रूप का ज्ञान प्राप्त होता है। मीमांसा दर्शन से प्रभाकर के अनुसार ज्ञान से प्रत्येक कर्म में ज्ञाता ज्ञ तथा तीनों में एक ही समय प्रस्तुत रहते हैं। ज्ञान के साथ साथ ज्ञाता और ज्ञ भी प्रकट होते हैं। अंत ज्ञान एवं अंत प्रज्ञावाद ज्ञान का एक प्रधान स्रोत भी है कि अंत ज्ञान से तात्पर्य किसी तथ्य को अपने मन में प्राप्त करना, इसके लिए तर्क आवश्यक नहीं है तथा प्राप्त ज्ञान की निश्चित एवं वैधता ही उसका प्रमाण होता है। यह ज्ञान विश्वासपूर्ण होता है। ज्ञान मीमांसा एवं शिक्षा। ज्ञान मीमांसा ज्ञान शास्त्र के अंतर्गत ज्ञान से तात्पर्य उसके मौलिक स्वरूप, प्राप्ति के उपाय आदि पर विचार किया जाता है। प्राय इस प्रश्न के उत्तर में मतभेद है कि ज्ञान को हम प्राप्त कर सकते हैं या नहीं। इस प्रश्न का उत्तर यथार्थवादी में हाँ में तो संदेहवादी न में देता है। यथार्थवादी हाँ कहेगा तो संदेहवादी ना कहेगा। प्राचीन काल के प्रमुख संदेहवादी प्लेटो तथा आधुनिक काल में ह्यूम में ज्ञान प्राप्ति के संबंध में अनुभववाद ने स्पष्ट किया है कि हमारा सारा ज्ञान बाहर से प्राप्त होता है तथा इंद्रियाँ ही इस ज्ञान का साधन है। इंद्रियाँ, आँखें, कान, आँखें, सारा ये इंद्रियाँ, ठीक है। इसके विपक्ष में बुद्धिवादियों ने संपूर्ण ज्ञान का मनन का परिणाम बताया है। जो बुद्धिवादी कहते हैं ज्ञान मन से आता है। इस विषय में कांट महोदय ने दोनों पक्षों में सुलह कराने की कोशिश कर कहा है कि ज्ञान की सामग्री बाहर से आती है, परंतु मन के द्वारा उसे विशेष आकृति प्रदान की जाती है। कांट के इस विचार की आलोचना, विचार को आलोचनावादी भी माना गया। ठीक है, जो कांट है वो कहता है कि ज्ञान इंद्रियाँ भी ज़रूरी है और मन भी ज़रूरी है।
शैक्षिक विचारों की दृष्टि से ज्ञान मीमांसा का क्षेत्र अत्यंत व्यापक एवं गहरा है। शिक्षा की संपूर्ण व्यवस्था सूचना, ज्ञान, विज्ञान एवं पुनः ज्ञान के आधार पर होती है। इस प्रकार से बालक के जीवन को बेहतर से बेहतर बनाने की दिशा एवं कार्य निश्चित होती है। विश्वसनीयता की दृष्टि से इन दोनों पक्षों में अंतर है। आदर्शवाद एवं यथार्थवाद दोनों उपागम के माध्यम से शैक्षिक योजना का प्रस्तुत प्रस्तुतिकरण करते हैं। ज्ञान मीमांसा एवं शिक्षा में विशेष संबंध है। ज्ञान मीमांसा शिक्षा एवं शिक्षण विधियों का किसी भी भावी योजनाओं के निर्माण सहायक विभिन्न प्रश्नों के माध्यम जैसे कब, कहाँ और कैसे आदि प्रश्नों के द्वारा शिक्षा का भूत, वर्तमान एवं भविष्य निश्चित होता है। पाठ्यचर्या निर्माण के समय हमारे समक्ष उचित अनुभव चयन की समस्या आती है। हम पाठ्यक्रम में क्या लें और क्या ना लें, किस सामग्री का चयन करें, प्राप्त अनुभवों को किस क्रम में रखा जाए, इसके विभिन्न संशयों, तथ्य त्रिभाषा सूत्र रखें नहीं, संस्कृत विषय पढ़ाया जाए नहीं, किन विषयों को मुख्य स्थान दिया जाए और किसे नहीं। इन समस्त तथ्यों का चयन ही ज्ञान मीमांसा में ज्ञान मीमांसा सहयोग करती है। संक्षेप में ये कह सकते हैं कि ज्ञान मीमांसा शिक्षा में किस प्रकार सहयोग करता है, निम्नलिखित बिंदुओं के माध्यम से देखा जा सकता है। ज्ञान मीमांसा के माध्यम से छात्रों में सत्य एवं असत्य में अंतर स्पष्ट करने की क्षमता का विकास होता है। ज्ञान शास्त्र के द्वारा मूल्यांकन में तार्किक एवं विश्वसनीयता की दृष्टि से अवधान करने में सहायक होते हैं। ज्ञान मीमांसा के द्वारा ही शिक्षा प्राप्त करने में सीखने की विभिन्न सिद्धांतों की जानकारी होती है। छात्रों के अनुसार विभिन्न विषयों का वर्गीकरण ज्ञान मीमांसा द्वारा ही होता है। ज्ञान मीमांसा छात्रों में विभिन्न योग्यता एवं क्षमताओं का विकास करता है। ज्ञान मीमांसा द्वारा विभिन्न शिक्षण विधियों का अध्ययन तार्किक दृष्टि से किया जाता है। पाठ्यचर्या के निर्धारण में भी ज्ञान मीमांसा उपयोगी है। ज्ञान मीमांसा के द्वारा ही शिक्षक को यह विश्वास दिलाया जाता है कि उसके द्वारा छात्रों को भी दिया गया ज्ञान सत्य है। अतः उपरोक्त तथ्यों को ध्यान में रखते हुए कहा जा सकता है कि शिक्षा का ज्ञान शास्त्र से घनिष्ठ संबंध है। शिक्षा शास्त्र के उत्तरोत्तर विकास हेतु जितनी सहायता विज्ञान से ली जाती है, उतने ही ज्ञान शास्त्र से। अतः ज्ञान मीमांसा के संचालन में शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। दर्शन एवं ज्ञान मीमांसा का महत्व एवं भूमिका। विभिन्न दृष्टिकोण विभिन्न दृष्टिकोणों से विचार करने के पश्चात अब हम दर्शन में ज्ञान मीमांसा के महत्व एवं भूमिका भूमिका पर विचार करेंगे। ज्ञान मीमांसा का दर्शन में स्वरूप, महत्व, स्थान पर चर्चा करेंगे। दर्शन वह प्रयास है जिसके द्वारा जीव जगत एवं मानव अस्तित्व को समझने में सहायता मिलती है। दर्शन बुद्धि एवं चिंतन के माध्यम से समस्त समस्याओं का हल ढूंढता है। ज्ञान मीमांसा द्वारा दर्शन में दर्शन के विषयों को समझने एवं इनका बोध प्राप्त करने का वह साधन है। अतः कहा जा सकता है कि दर्शन ज्ञान मीमांसा पर निर्भर है, क्योंकि समस्त विवेचना के लिए तथा वास्तविक अर्थ बोध कराने के लिए साधन, ज्ञान की प्रामाणिकता आदि की आवश्यकता पड़ती है। इसके बिना दार्शनिक ज्ञान दार्शनिक नहीं, बल्कि सामान्य कहा जाएगा। सारांश के रूप में हमें ये ज्ञात होता है कि दर्शन एवं ज्ञान शास्त्र एक दूसरे से अलग अलग नहीं है और एक दूसरे से अलग होकर संबंधित है अलग अलग नहीं संबंधित है और दर्शन विश्व के अंतिम सत्य को जानना चाहता है तथा प्रमाणिक एवं यथार्थ ज्ञान ही दर्शन का अभिन्न अंग बन जाता है। आधुनिक दर्शन या पाश्चात्य आधुनिक शिक्षा दर्शन में तो ज्ञान मीमांसा की आवश्यकता और बढ़ गई। अतः बिना ज्ञान मीमांसा के दर्शन की कल्पना भी असंभव है। ऐतिहासिक दृष्टिकोण से ज्ञान मीमांसा का जितना महत्व स्वीकार किया जाए उतना प्राचीन काल में नहीं है। ऐतिहासिक एवं आधुनिक दोनों कालों में दर्शन विचारशील तत्वों एवं समीक्षा का उतना महत्व नहीं देता जितना वह आस्था और विश्वास को देता है। लॉक की पुस्तक an an essay concerning human understanding के माध्यम से इसकी प्रबलता देखी जा सकती है। लॉक की ज्ञान मीमांसा को दर्शन की विशिष्ट शाखा के रूप में स्थान दिलाने में विशेष महत्व है। लॉक के पश्चात ज्ञान मीमांसा को दर्शन की, ज्ञान मीमांसा को दर्शन की एक पृथक एवं विशिष्ट शाखा के रूप में स्थान दिलाने का श्रेय कांट महोदय को मिला है। इसी प्रकार समकालीन दार्शनिक चिंतन में कम या अधिक मात्रा में ज्ञान मीमांसा के स्वरूप को महत्व प्रदान करता है। ज्ञान मीमांसा को प्रमुख रूप से भाववाद, फलवाद एवं भाषा तर्कमूल तथा विश्लेषण में भी किसी न किसी रूप में स्वीकार किया गया है। अतः संक्षिप्त रूप में कहा जा सकता है कि ज्ञान मीमांसा का अभाव में दर्शन, ज्ञान मीमांसा के अभाव में दर्शन की कल्पना भी नहीं है। ज्ञान मीमांसा से सीधा संबंध विभिन्न दार्शनिक प्रश्नों से होता है। ज्ञान मीमांसा के विषय में, विषय के रूप में सामान्य लौकिक जीवन के प्रश्नों को नहीं लिया जा सकता। दर्शन का प्रमुख उद्देश्य सत्यता की खोज करना है। वह विश्व के अंतिम सत्य को जानना चाहता है। ज्ञान मीमांसा स्वतः ज्ञान के विषय में प्रश्न करता है, जैसे ज्ञान क्या है, उसकी उत्पत्ति किस प्रकार और यथार्थ ज्ञान के साधन कौन से हैं, ज्ञान एवं ब्रह्म में क्या अंतर है, तथा ज्ञान के कार्य, ज्ञान मीमांसा के।